Knowledge की Baatein चैनल को देख रहे सभी लोगों का मैं एक बार फिर से वेलकम करता हूं। उम्मीद करता हूं कि पिछली वीडियोस की तरह आप इस वीडियो को भी पसंद करोगे। आज इस वीडियो में बहुत ही ग्रेट पर्सनैलिटी के बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपको बता दें, अगर आप हर रोज ऐसे ही मोटिवेशनल और इंस्पिरेशनल वीडियोस को देखना पसंद करते हो तो अपने चैनल Knowledge की Baatein को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही दिए नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए ताकि आपको हर रोज नई वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिल सके। तो आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कोरोना वायरस की वजह से टोक्यो ओलंपिक जरूर पोस्टपोन हो चुके थे, लेकिन इंडिया के लिए GOLD MEDAL जीतने का सपना pooja rani आज भी देखती हैं। तो आज बात करते हैं इंडिया के top boxing champion pooja rani के बारे में। Pooja का जन्म 17 फरवरी 1991 में हरियाणा के डिस्ट्रिक्ट भिवानी में Nimriwali गांव में हुआ। इनकी उम्र 30 साल की है और इनकी हाइट 5 फुट 8 इंच की है। बचपन से ही बॉक्सिंग का शौंक रखने वाली pooja rani ने बड़ी हिम्मत से Hawa Singh Boxing Academy में अपने टाउन में एडमिशन लिया और उनके पिताजी इस बॉक्सिंग करियर से बहुत ही नफरत करते थे और उनको रोकते थे। और शुरू से ही Pooja को उनके पिताजी कहते थे, अच्छे बच्चे बॉक्सिंग नहीं खेलते। लेकिन pooja rani कहाँ रुकने वाली थी, पर वो अपने पिता को बिना बताए Hawa Singh Boxing Academy में अपनी प्रैक्टिस शुरू करने लग गई। और कभी-कभार pooja rani को प्रैक्टिस करते टाइम इंजरीज भी आई, उनको काफ़ी चोटें भी लगी, लेकिन वो अपने पिताजी को नहीं बताती थी और कभी-कभार अपने फ्रेंड के घर ही रुक जाती थी ताकि पिताजी को पता ना लग जाए कि वो प्रैक्टिस करके आई है बॉक्सिंग की। पर pooja rani ने अपने पिता की कही बातों को झूठा ठहरा दिया जब 2009 में उन्होंने सिल्वर मेडल जीता और हरियाणा की leading boxing champion Preeti Beniwal को हराया और नेशनल यूथ बॉक्सिंग चैंपियन में उन्होंने जीत हासिल की। इस नेशनल यूथ बॉक्सिंग चैंपियनशिप में जीतने के बाद उन्होंने सारी जीत का श्रेय अपनी फैमिली को दिया और उन्होंने अपनी इंटरव्यू में भी कहा था कि मेरी फैमिली इस जीत के लिए जिम्मेवार है, वो काफ़ी सपोर्टिव रहे उसकी जीत में। ये सुनने में दोस्तों बहुत ही आसान लग रहा है, लेकिन pooja rani ने इस मुकाम तक पहुंचने के लिए बहुत ही मेहनत की है। जहां pooja rani के पिता को इस बॉक्सिंग खेल से बहुत नफरत थी, वहीं pooja rani को इस खेल से बहुत ही दिलचस्पी थी। एक बार जब pooja rani के पिता को उनकी प्रैक्टिस के बारे में पता लगा तो उन्होंने उनकी क्लासेस पर बैन लगा दिया, लेकिन उनके कोच संजय कुमार शेरों ने उनकी फैमिली को उनको प्रैक्टिस करने के लिए रिक्वेस्ट की और pooja rani को अपने पिता को कन्विंस करने में 6 महीने लग गए और उसके बाद उनके पिता ने उनको बॉक्सिंग खेलने के लिए मंजूरी दे दी। फिर pooja rani ने बॉक्सिंग को प्रोफेशनली खेलना शुरू किया और 2009 में नेशनल यूथ बॉक्सिंग चैंपियनशिप में उन्होंने पहली सिल्वर मेडल जीता और उसके बाद उन्होंने एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप में 2012 में फिर एक बार सिल्वर मेडल जीता और उसी साल एराफूरा गेम्स ऑस्ट्रेलिया में हुई जो 2012 में, वहां भी वो टॉप कंटेस्टेंट रही और वो 2016 ओलंपिक्स रियो के लिए क्वालिफाई कर दी गई, लेकिन वो में वुमेन्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में हार गई और जिस वजह से वो 2016 में rio olympics में क्वालिफाई नहीं कर पाई। pooja rani ने अपने बॉक्सिंग करियर में बहुत ही स्ट्रगल की और 2014 में भी कॉमनवेल्थ गेम्स जो इंडिया ने रिप्रेजेंट की थी, तब भी वो इंग्लिश बॉक्सर सवानाहा मार्शल से हार गई थी। और 2018 में फिर pooja rani women's world boxing championship में इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंट हुई, लेकिन वो फर्स्ट राउंड में एग्जिट कर गई। लेकिन इतनी हार को फेस करने के बाद pooja rani नहीं पीछे हटी। उन्होंने फिर 2014 में एशियन गेम्स में ब्रॉन्ज मेडल जीता। उसके बाद उन्होंने 2016 में साउथ एशियन गेम्स में GOLD MEDAL जीता और 2015 में एशियन चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज मेडल जीता। 2019 में भी एशियन चैंपियनशिप बैंकॉक में भी उन्होंने GOLD MEDAL जीता। अभी हाल ही में भी 2021 में भी दुबई में एशियन चैंपियनशिप में मुकाबले में pooja rani ने GOLD MEDAL जीता। लगातार गोल्ड मेडलिस्ट pooja rani ने अपने देश का बहुत नाम रोशन किया। हरियाणा के भिवानी की पूजा का एशियाई चैंपियनशिप में ये चौथा मेडल था। इस तरह दोस्तों दुबई में pooja rani को GOLD MEDAL देकर सम्मानित किया गया और दस हजार यूएसडी डॉलर भी दिए गए। जहां दूसरी तरफ मैरी कॉम को सिल्वर मेडल दिया गया और उनको पांच हजार यूएसडी डॉलर दिए गए। इस तरह दोस्तों pooja rani ने अपनी कड़ी मेहनत और जज्बे के साथ दो बार GOLD MEDAL जीतकर अपने इंडिया का नाम रोशन किया है और कितनी ही मुश्किलों का सामना करते हुए इस मुकाम को छुआ है। तो उम्मीद करता हूँ आपको pooja rani की ये कहानी सुनकर बहुत ही मोटिवेशन मिली होगी। तो अगर आप भी ऐसी ही मोटिवेशनल वीडियो को रोज देखना पसंद करते हो तो अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही दिए बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको हर नई वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।